हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FUTURE FIRST CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यदि आप सीरियस स्टूडेंट हैं और आप REET C TET, H P TET, H TET, U K TET, U P TET किसी भी प्रकार के टेट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। और यदि अभी तक आपने हमें टेलीग्राम और यूट्यूब पर ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमसे ज्वाइन कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं, ताकि सभी प्रकार के जो लेटेस्ट अपडेट हैं और स्टडी मटेरियल हैं आप तक पहुंच जाएं। ठीक है, अब क्वेश्चन है कि टेलीग्राम पर ज्वाइन क्यों करें या फिर यूट्यूब पर ज्वाइन क्यों करें, तो इसका जो आंसर है मैं आपको देना चाहता हूँ। देखना, जो कंपटीशन एग्ज़ाम है आज के टाइम में, जो कंपटीशन एग्ज़ाम हो रहे हैं उनका जो लेवल है, कंपटीशन का जो लेवल है वो इतना ज़्यादा हाई हो चुका है कि उसके लिए हमें एक ठोस रणनीति की आवश्यकता होती है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कौन से पार्ट आपको अपने एग्जामिनेशन में लास्ट टाइम में इंक्लूड करने चाहिए। अब है कंपटीशन एग्ज़ाम है तो इसकी जो तैयारी है लास्ट टाइम तक क्या होनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, तो उससे पहले आप कंपटीशन एग्ज़ाम के जो भाग हैं उन पर चर्चा करते हैं। कंपटीशन एग्ज़ाम के जो पार्ट्स हैं उनको हासिल करने के लिए, किसी भी परीक्षा में सफलता हासिल करने के लिए वो दो पार्ट हैं। ठीक है, पहला जो पार्ट है वो है एग्ज़ाम नोटिफिकेशन को लेकर। ठीक है, कब आपका एग्ज़ाम नोटिफिकेशन आता है, उसका सिलेबस क्या रहेगा और उसका रिजल्ट कब आएगा, मतलब जो प्रोसेस चलता है वो एक पार्ट तो ये होता है। ठीक है, इसके बाद और इसके बीच में दूसरा जो पार्ट होता है वो होता है एग्ज़ाम की जो तैयारी है उसको लेकर। ठीक है, कि हमें तैयारी कैसे करनी चाहिए, हमारी जो स्ट्रेटेजी है, रणनीति है वो क्या होनी चाहिए ताकि हमें जो कंपटीशन एग्ज़ाम जिसमें हम बैठ रहे हैं, खासकर आज की हम इस वीडियो में टेट को लेकर चर्चा करेंगे, चाहे वो CTET हो, चाहे वो रीट हो, किसी भी, भी प्रकार का टेट हो, उसकी जो सफलता है, उसके जो मापदंड हैं हमें जो अपनाने चाहिए उनको लेकर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। पहला जो मैंने बताया कि एग्ज़ाम नोटिफिकेशन सिलेबस वगैरह क्या है, तो इनको अभी हमें पता होना चाहिए कि कब क्या हो रहा है, डेट वगैरह कब है, पढ़ते नहीं पढ़ते रहें और ये पता चले एग्ज़ाम तो हो गया, ऐसा हालांकि कभी किसी के साथ हुआ नहीं होगा। तो हमें जो इन्फॉर्मेशन है, रिजल्ट कब आ रहा है, नोटिस कब आया है रिक्रूटमेंट का, तो ये जो जानकारी होती है तो इन पर बार बार वीडियो बनाना थोड़ा क्रिटिकल्स भी होता है, मुश्किल भी होता है। तो हम इसको पीडीएफ में, इमेज में तुरंत टेलीग्राम पर अपलोड कर देते हैं, ठीक है। तो आप उनसे देख सकते हैं यदि आप टेलीग्राम पर ज्वाइन करते हैं तो, ठीक है। सिलेबस भी सबसे इम्पोर्टेंट सिलेबस है, एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है सिलेबस। आपको जो सिलेबस दिया हुआ है रीट का, CTET का, उससे बाहर आपको नहीं पढ़ना चाहिए, कभी भी नहीं पढ़ना चाहिए। हालांकि कुछ लोग मोस्ट पॉपुलर होने के लिए यूट्यूब की दुनिया आज के टाइम में ऐसी हो गई है कि मैं भी इस पर कुछ ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता कि यूट्यूब पर लोग काफ़ी ऐसे मिलेंगे जो आपको रीट और CTET मोस्ट पॉपुलर एग्ज़ाम है आज के टाइम में ये हमारे देश के, तो इनमें कुछ टॉपिक ऐसे इंक्लूड करते हैं जो सिलेबस में नहीं होते हैं, ठीक है। वो लोग यूट्यूब पर इसको पढ़ाते हैं, आपने उसको फर्स्ट टाइम देखा तो आपको लगेगा कि ये टॉपिक तो मैंने अभी आज तक देखा नहीं है, लेकिन आप इस चीज़ पर ध्यान नहीं देते कि वो जो टॉपिक है वो सिलेबस में है या नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये होती है, यदि आप उसको फर्स्ट टाइम देख, देखते हैं यूट्यूब पर किसी की वीडियो को तो आपको लगता है कि ये टॉपिक सिलेबस में और हार्ड लगता है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखेंगे, अपना टाइम वेस्ट करेंगे, ठीक है। आपकी मर्ज़ी है, मैं तो ये सलाह दूंगा कि ऐसे लोगों से बच के रहें। सबसे पहले आपका जो सिलेबस है आपके मायने में फिक्स होना चाहिए, कहाँ से क्या क्वेश्चन आता है और क्या सिलेबस में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें होनी चाहिए अपने, ये दोनों पार्ट इम्पोर्टेंट हैं, तो इसलिए आप हमें टेलीग्राम पर ज़रूर ज्वाइन करना। आगे है कि जो रीट और CTET का जो गाइडेंस है वो क्या होना चाहिए, किस प्रकार से हमारी जो लास्ट टाइम स्ट्रेटेजी है वो होनी चाहिए। हालांकि मैंने यहाँ पे लास्ट टाइम लिखा है strategy full time fifteen days, fifty days या फिर थर्टी डेज़, टेन डेज़ के लिए नहीं लिखा। लास्ट टाइम मतलब जब आपका एग्ज़ाम नियर होता है या फिर आप एग्ज़ाम देने जाते हो तो उस टाइम आपकी जो स्ट्रेटेजी है वो क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो आप सोच रहे होगे ना तो अभी रीट का एग्ज़ाम है हमारा, ना कोई CTET का एग्ज़ाम है, फिर हम इस वीडियो को इतना पहले क्यों देखें।
तो मैं आपको बता दूं कि हमें जो आदत, कोई भी जो हमारा व्यवहार है उसको आदत में ढालने के लिए काफ़ी टाइम लगता है। मोस्टली जो साइकोलॉजिस्ट हैं उनके अनुसार 21 डेज़ हमें किसी भी व्यवहार को आदत बनाने में लग ही जाता है मिनिमम टाइम। कुछ लोगों में जो काफ़ी स्मार्ट हैं उनमें ये 21 डेज से कम भी हो सकता है, नॉर्मली 21 डेज होता है। तो जो लास्ट टाइम स्ट्रेटेजी है वो कुछ टॉपिक ऐसे इंक्लूड कर रहा हूँ मैं कि उनको आप लास्ट टाइम में अप्लाई नहीं कर सकते। यदि आप अभी से उन पर गौर नहीं करेंगे तो उनको लास्ट टाइम में आप अप्लाई नहीं कर सकते, वो होगी फेक स्ट्रेटेजी। तो इस कारण मैं जो स्ट्रेटेजी है एक टाइम से पहले जब आपका एग्ज़ाम वगैरह नहीं हो रहा है, अभी डेट वगैरह कोई फिक्स नहीं है 2021 में, तो उसको लेकर मैं बता रहा हूँ, कभी भी आपका रीट का एग्ज़ाम हो, कभी भी आपका CTET का एग्ज़ाम हो, इस वीडियो को ज़रूर देखना, काफ़ी बेनिफिट मिलेगा आपको। जब आप एग्ज़ाम देने जाते हो लास्ट टाइम में तो हड़बड़ाहट हो जाती है, स्वाभाविक है। इसलिए मैं इसे बिफोर टाइम, काफ़ी टाइम पहले आपको लास्ट टाइम स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यदि आपको लक्ष्य का सही मार्ग है वो नहीं पता होगा कैसे हमें उस लास्ट टाइम में चलना है, कैसे क्या करना है, तो आप उचित समय में लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएंगे। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले सबसे most important question, who am I, मैं कौन हूँ जो आपके साथ ये वीडियो साझा कर रहा हूँ। देखिए, जो इंटेलिजेंसी है, इंटेलिजेंट होना अपने आप में एक अलग बात है और किसी को गाइडेंस करना, टीच करना, दोनों में फ़र्क है, ठीक है। यदि आपको अच्छा नॉलेज है और आप उसको टी पढ़ाना चाहते हो, अप्लाई करना चाहते हो, तो ज़रूरी नहीं है कि आप 100% सक्सेस रेट पर काम कर पाओ। तो इसलिए मैं सोचता हूँ कि किसने क्या एग्ज़ाम क्लियर किया है, मैंने क्या एग्ज़ाम क्लियर किया है, वो जो है ये वीडियो है उसमें आप महसूस करेंगे जो मैंने एक्सपीरियंस है मेरे पास और मैंने जो एग्ज़ाम का जो एनालिसिस किया है उन बातों को लेकर मैं इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो स्ट्रेटेजी है अब तक जो आपको बताई है ध्यान रखनी है। इसमें हम चर्चा करेंगे कि हमारी जो स्ट्रेटेजी है वो क्या होनी चाहिए, सिलेक्शन कैसे होना होता है, उसके लिए जो रणनीति है वो क्या होनी चाहिए, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है और सबसे इम्पोर्टेंट गलतियाँ जो लाखों स्टूडेंट करते हैं, ठीक है। और कुछ महत्वपूर्ण टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, कुछ बातें भी जो सिलेक्शन करवाने के लिए काफ़ी अहम रोल रखती हैं और सेफ स्कोर टेट के लिए जो सेफ स्कोर है उसको लेकर भी चर्चा करेंगे। हालांकि CTET के लिए इसका कोई सेफ स्कोर नहीं है, आपको पता है। जनरल कैटेगरी के लिए यदि आपके 90 प्लस मार्क्स हैं तो आपका CTET क्लियर हो जाता है और रिट भी जो आर टेट है वो भी क्लियर हो जाता है, लेकिन जो मेरिट लिस्ट बनती है वो सबसे हाई मार्क्स होते हैं उन बेस पे बनती हैं, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं। सबसे पहला है कि पेपर स्टार्ट कैसे करें, ठीक है। सबसे पहला है कि पेपर स्टार्ट कैसे करें, ठीक है। मेरे अनुसार, सभी के अनुसार, जो मोस्ट पॉपुलर लोग हैं उनके अनुसार हमें पेपर को इजी से हार्ड की ओर करना चाहिए, ना कि हार्ड से इजी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी ने मोस्ट पॉपुलर इंसान ने ये बता दिया कि सबसे पहले हार्ड क्वेश्चन को सोल्व करो, इजी अपने आप हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इजी भी क्वेश्चन आपके छूट सकते हैं। तो हमेशा इजी से हार्ड की ओर करना ताकि इजी क्वेश्चन आपके हो जाएं, ठीक है। अब ऐसा कुछ ऐसा तो है नहीं कि सभी क्वेश्चनों को आप देखोगे और 150 क्वेश्चन मिलेंगे, पहला किया इजी है कर दिया, ऐसा कर दिया। आपको चुनना है आपका जो पोर्शन है, आपका जो सब्जेक्ट है उन, उसके अनुसार। यदि आपके पास सोशल साइंस है तो सबसे पहले आप सोशल साइंस की कीजिए, मैथ है तो मैथ कीजिए, फिर साइंस करना, लैंग्वेज कर सकते हैं। लैंग्वेज में भी आप लैंग्वेज फर्स्ट पहले कर सकते हो, सेकंड कर सकते हो, और फिर सीडीपी, ठीक है, बाल विकास का जो पोर्शन आता है साइकोलॉजी का, वो कर सकते हो। या फिर ये अच्छा नहीं लगता आपके अनुसार तो आप ये कर सकते हो, लैंग्वेज आपकी अच्छी है कोई भी तो लैंग्वेज आप पहले कर सकते हो, सब्जेक्ट कर सकते हो उसके बाद। यदि आपका साइकोलॉजी अच्छा नहीं है तो आप उसको बाद में कर सकते हो। इससे क्या है कि हमें अंदर से मोटिवेशनल मिल, मिलता है कि हाँ हम ठीक कर रहे हैं, हमें क्वेश्चन आ रहे हैं। तो हमें जो चलना है वो इजी से हार्ड की ओर चलना है। मोस्टली इसमें एक दो पोर्शन तो ऐसे हो ही जाते हैं कि हमें अच्छा क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो उसको लास्ट में करें। कुछ लोगों की सीडीपी अच्छी होती है तो वो पहले भी कर सकते हैं, आपके अनुसार है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है ओ एम आर शीट है, उसका ध्यान रखना। ऐसा नहीं है कि पहला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है, तीसरा एंड सो ऑन 150 तक क्वेश्चन आपको मिलेंगे। आपने मान लो 90 के बाद का जो क्वेश्चन है 91 स्टार्ट किया, आपको लगा, लगा कि जो इजी क्वेश्चन है वो 91 से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो आपको जो ओ एम आर शीट पे जो फिलअप करनी है तो वो वन पर फिलअप ना करें। सबसे मोस्टली गलती यही होती है जब ये ट्रिक अप्लाई करते हैं आप, तो 91 क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं तो लगातार इसमें भरते जाएंगे, ओ एम आर शीट में इसमें भरते जाएंगे और कर रहे हैं 92 93 वाले क्वेश्चन। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, जो सा क्वेश्चन आप कर रहे हो उस क्वेश्चन का ध्यान रखना, ओ एम आर शीट में ही उस क्वेश्चन को भरते जाना है। ये गलती मत करना, नहीं तो आपका रिजल्ट उल्टा पड़ जाएगा आपके ऊपर, ठीक है। आगे है इमोशंस, जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है पूरे एग्जाम में, किसी भी एग्जाम में सबसे जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो होती है इमोशंस। गोलमैन के अनुसार भी आपको पता है, डेफिनेशन आपने पढ़ी होगी कि हमारी जो 80% सफलताएं हैं वो हमारी संवेगात्मक बुद्धि, इमोशनल इंटेलिजेंस से प्राप्त होती हैं, ठीक है। यदि आपके संवेग स्थिर हैं, संवेग का मतलब ये है कि आपके एग्जाम दे रहे हो, पसीने छूट रहे हैं या फिर थोड़ा घबराहट हो रही है, तो आपका जो संवेग है वो स्थिर नहीं है, ठीक है। तो संवेग जो इमोशनल है वो पूरे पेपर में बैलेंस होने चाहिए। So keep control your emotion during exam. Paper देते समय आपको अपने जो इमोशंस है उन पर कंट्रोल रखना है। That is emotion should be balance in paper. Emotions आपके एक बैलेंस होने चाहिए, स्थिर होने चाहिए, घबराहट वगैरह, पसीने वगैरह ऐसी जो बातें होती हैं काफ़ी लोगों के साथ वो नहीं होनी चाहिए। काफ़ी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो होती है इमोशंस, ठीक है, पूरे एग्जाम में, ठीक है। तैयारी इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होती है जो इमोशंस से डिपेंड करते हैं, ठीक है। इमोशन पर ज़्यादा चीज़ें डिपेंड होती हैं। आगे जो है वो है आपको कुछ क्वेश्चन मिलेंगे जिनको आप काट सकते हो या एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। ये एक मोस्ट पॉपुलर विधि होती है क्वेश्चनों को करने के लिए, लेकिन इसमें भी दो पार्ट है। नेगेटिव एलिमिनेशन, जो गलत है उसको काटते जाना। यदि मान लो ऑप्शन मिलेंगे वन टू थ्री फोर, ये गलत है, ये कट गया, ये कट गया, बच गया वन और थ्री। फिर इस इसमें देखेंगे कि नेगेटिव एलिमिनेशन नहीं लगता तो पॉजिटिव एलिमिनेशन लगाएंगे। विलोपन बोलते हैं इसको काटना, ठीक है। जैसे कि कोई ऑप्शन आंसर हो सकता है लेकिन उससे ज़्यादा सही हो सकता है। जैसे मैंने एलिमिनेशन मैटर अप्लाई अप्लाई किया, दो तीन चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है। तो फर्स्ट को मैंने नेगेटिव एलिमिनेशन से और सॉरी टू को और फोर को कट कर दिया, लेकिन मेरे को लग रहा है फर्स्ट भी सही है और थर्ड भी सही है, तो इसमें से मैं वही ऑप्शन चूज करूँगा जो सबसे ज़्यादा सही होने की संभावना रखता है, ठीक है। इसको बोलते हैं पॉजिटिव एलिमिनेशन, ठीक है।
और यदि अभी तक आपने हमें FUTURE FIRST CLASSES को टेलीग्राम और यूट्यूब पर ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट, कुछ क्वेश्चन आएंगे जिनमें चाइल्ड को दोष दिया जाएगा, ठीक है। हमें हमेशा बच्चों का बेनिफिट सोचना है, बच्चों को उनको जो बेनिफिट मिल रहा है उस क्वेश्चन पर, उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। हमेशा हमें केवल और केवल बच्चों का फ़ायदा देखना है, ठीक है। बच्चों को किसी भी प्रकार का दोष नहीं देना है। यदि ऑप्शन में इस प्रकार का दोष दिया हुआ है तो हम उसे चूज़ नहीं करेंगे। यदि बच्चों का फ़ायदा दिया, दिया हुआ है तो हम उस ऑप्शन को चूज़ करेंगे, इस ऑप्शन को चूज़ नहीं करेंगे। हमेशा चाइल्ड्स बेनिफिट को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। आगे है careful with not except. Question में जब CTET का एग्जाम होता है ना, तो उसमें हाईलाइट करके दिया होता है नॉट है या एक्सेप्ट है, मतलब सिवाय है या नहीं। हमें चूज करना होता है कौन सा सही नहीं है, तो लोग इसको भूल जाते हैं। एक छोटा सा वर्ड है उसको भूल जाते हैं, नहीं है तो उसमें उल्टा पड़ जाता है, ठीक है, उल्टा आंसर लगा देते हैं, जो सही है वो लगा देते हैं और उसमें पूछ रहा है नहीं है। ऐसे ही किसके अतिरिक्त, किसके सिवाय, ऐसा क्वेश्चन स्टार्ट होता है, ठीक है। तो उसमें भी इन बातों को ध्यान रखना है, इनके प्रति आपको सावधान रहना है, ठीक है। दस परसेंट लोग यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है इमोशंस, मैं बार बार बोल रहा हूँ, इमोशन पर कंट्रोल रखिए, पूरे एग्जाम में आपका जो पेपर है वो सही हो जाएगा। कुछ लोगों की धारणा ये भी है, जब हम पढ़ते थे तो बोलते थे कुछ साथ के लोग कि लॉन्ग आंसर जो क्वेश्चंस होते हैं ना, उनके जो आंसर हैं, जैसे लॉन्ग आंसर दिया हुआ ऑप्शन में, तो वो उसको ही करेक्ट लगाओ, इसको मतलब तुक्का टाइप में बोलते हैं, ठीक है। कि कुछ तो मेरा एक दोस्त ऐसा भी था, वो बोलता था यार सोच इस बात को कि जो पेपर बनाने वाला है, जो प्रिंट करने वाला है, उसका कितना खर्चा होगा, इतना बड़ा ऑप्शंस बनाया होगा, इसलिए बनाया होगा कि उसका जो आंसर है वो ही आंसर होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि अब बातें हैं वो पुरानी बातें हो गई, कभी होती होंगी सही, लेकिन मेरे को नहीं लगता कभी हमेशा ऑलवेज ये सही हुआ होगा कि लॉन्ग आंसर हमेशा सही हो। एक बार ज़रूर पढ़ना, हो सकता है कि लॉन्ग आंसर सही हो, लेकिन आपको उसके प्रति सावधान होना है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा वो सही रहे। फिर है कि लोगों को कॉमन सेंस लगाना होता है। आप जो सही कर रहे हो, कुछ क्वेश्चन मिलेंगे इसमें, सभी टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, उसमें आपको देखना है कि ये सही भी है, उस पर गौर करना है। यदि मैं इस ऑप्शन को टिक कर रहा हूँ तो ये जो ऑप्शन है ये सही है, ठीक है, एक बार इस पर भी विचार करना है, फिर उसको आपको ओएमआर शीट में फिलअप करना है, ठीक है। लॉजिकल आपसे सोचना है, फिर उसको क्लिक करना है, ओएमआर शीट पर फिलअप करना है, ठीक है। कुछ वर्ड्स आपको मेडअप मिलेंगे, मतलब जो होते नहीं हैं, सिर्फ बनाए जाते हैं एग्जाम में। जैसे डिसेबिलिटी की बात होती है, कुछ डिसेबिलिटीज़ आपको लगेगा कि ये अटपटासी डिसेबिलिटी है, इसको हमने कभी पढ़ा तो नहीं, कायम नहीं, ये आंसर हो सकता है, ठीक है। जैसे डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया है, तो इनको आपको तो पता है, लेकिन कुछ इसमें मेडअप वर्ड फिलअप कर देंगे, ऑप्शन में डाल देंगे, आपको लगेगा यार ये क्या होता है, मेरे को पता ही नहीं है, इनका तो पता है। अरे भाई जिनका पता है उनका ही आंसर लगाऊँ। जो मेडअप वर्ड है कुछ कंफ्यूजन डालने के लिए भी ऑप्शंस में डाले जाते हैं, ठीक है। जैसे कि चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन करेक्ट होगा और एक दो ऑप्शन आपको डिस्ट्रैक्ट करेंगे, भ्रमित करने के लिए डाले जाते हैं, ठीक है। एग्जाम का होता है, उसमें एग्जाम पेपर जो सेट करता है, जो बनाता है, उसमें एक दो ऑप्शन ऐसे डालेंगे जो आपको भ्रमित करेंगे, तो उनसे आपको बच के रहना है। और आगे है कुछ वर्ड्स ऑप्शन में अर्थहीन होते हैं जिनका कोई मतलब ही नहीं है, ऐसे वर्ड डिक्शनरी में भी नहीं होते ना कभी आपने सुने होते हैं, ऐसे वर्ड्स भी आप उनमें देख सकते हैं ऑप्शंस में। खासकर ये जो है ना, ये डिसेबिलिटीज़ का जो क्वेश्चन आता है ना, उसमें मिलता है आपको। ऐसे ऑप्शन करेक्ट आंसर नहीं होते हैं, ऐसे आंसर को आपको चूज नहीं करना है, ठीक है। आगे है कि आइडियल सिचुएशंस, हमें सोचना है आइडियल रूप से क्या सोचना है, कोई चीज़ इमेजिनरी और नॉट पॉसिबल, कोई चीज़ अपन ने सोची वो इमेजिनरी रूप से सोची और पॉसिबल हो, यदि नॉट पॉसिबल हो सकती है, लेकिन यदि वैसा होता, कोई चीज़ है इमेजिनरी है लेकिन वो हो नहीं सकती, ठीक है, लेकिन यदि वो इमेजिनरी ना होकर रियल होती, यदि वैसा होता तो वही बेस्ट होता है, क्योंकि इमेजिनरी है आज के टाइम में, कल क्या पता वो चीज़ रियलिटी में हो जाए। तो हमें उस प्रकार से भी सोचना है कि कल यदि पॉसिबल होता है ऐसा तो उसका क्या बेनिफिट होता है, क्या असर होगा, तो उसको लेकर भी हमें सोचना है, तो वो आंसर होगा, बेस्ट आंसर होगा आपका, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन में आपको हिंट्स दिए होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं, आपको उनको पहचानना होता है, ठीक है। क्वेश्चंस में जो वर्ड्स दिए होंगे आप उनको पहचानिए और फिर आपको आंसर पर ओएमआर शीट पे फिल करना है, ठीक है। अब है कुछ फैक्ट्स जो होते हैं नेगेटिव होते हैं और कुछ पॉजिटिव होते हैं, कुछ बोथ्स होते हैं, ठीक है। वो क्वेश्चन पे डिपेंड होता है। मोस्टली जो नेगेटिव है इनको बांटते हैं तीन भागों में, ठीक है। आपको बता देता हूँ। पहला है नेगेटिव। नेगेटिव में कौन कौन से स्टेटमेंट हैं?
जैसे मान लो याद करने पर, रटने पर बल दिया जाए, जिसमें दंड देने की बात हो, अलगाव या समूह बनाने की बात हो, जैसे इंटेलिजेंट स्टूडेंटों का अलग समूह, जो कमज़ोर हैं उनका अलग समूह, तो भेदभाव की भावना हो, ठीक है। सिलेबस या किताबी ज्ञान की जो धारणा होती है, संकीर्ण धारणा पर बात हो, अनुशासन व्याख्यान विधि, विद्यार्थी केवल सुनता रहे, उसकी कोई एक्टिविटी ना हो, या फिर विद्यार्थियों का क्या दिया जाए, दोष दिया जाए, और या अंक और ग्रेड सिर्फ पास करने के वो बात की जाए, तो ये होते हैं नेगेटिव। इनको आपको चूज नहीं करना है, ठीक है। सावधान रहना यदि क्वेश्चन में नोट दिया हुआ है या एक्सेप्ट दिया हुआ है, ठीक है। इस प्रकार के जो क्वेश्चन आते हैं उसमें भी ये दिया होता है। तो ये जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं इनको आपको चूज नहीं करना है, क्वेश्चन को पढ़ना है कि ये पूछ रहा है इनमें से कौन सा सही नहीं है, तो सही नहीं है तो इसमें से नेगेटिव वाला आंसर हो जाएगा, और यदि ये पूछे नॉर्मल रूप से आए तो ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन को आपको पढ़ना है, फिर आपको आंसर देना है। फिर इसके बाद है कि कुछ जो स्टेटमेंट हैं, जो बातें हैं वो होती हैं दूसरे नंबर पर पॉजिटिव, ठीक है। विद्यार्थियों को अवसर दिया जाए, अच्छी बात है, अवसर दिया जाएगा, कुछ सीखने को मिलेगा। बहुभाषा, बहुभाषा क्या है, एक सकारात्मक चीज़ है, इससे हमारा जो मस्तिष्क का विकास है वो होता है, तो ये पॉजिटिव बात है। करके सीखने पर बल दिया जाए, प्रोत्साहन दिया जाए, या विद्यार्थियों को कार्य करने की स्वतंत्रता दी जाए, विद्यार्थियों के समावेशन की बात हो, जीवन को वास्तविकता से जोड़ा जाए, रियलिटी से जोड़ा जाए, अच्छी बात है, पॉजिटिव पॉइंट है। सृजनात्मक व जिज्ञासा विकसित करने पर बल दिया जाए, यदि ऐसा होता है तो वो है, है पॉजिटिव है, ये हमारा आंसर हो सकता है। क्वेश्चन को अपन पढ़ेंगे, फिर इन बातों को ध्यान रखेंगे और फिर उसका आंसर चूज करेंगे, ठीक है। अब कुछ जो बातें हैं वो दोनों प्रकार की होती हैं, नेगेटिव भी हो सकती हैं, पॉजिटिव भी हो सकती हैं। जैसे प्रोत्साहित है तो उत्साहित है, असंकिक, पूर्ण, केवल, में ही, में भी, में ही है, मोस्टली नेगेटिव में आता है, कभी कभी पॉजिटिव में भी आ जाता है, ठीक है। इस प्रकार इन बातों का ध्यान रखना, ये जो है ये डिपेंड करेगा हमारे क्वेश्चंस पर, हमारे जो क्वेश्चन दिया हुआ है एग्जाम में उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो हम इस बात का ध्यान रखना है। इसके बाद है नो क्वेश्चन लेफ्ट बिहाइंड, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम है ना उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, टाइम बचे ना बचे, लास्ट में सभी क्वेश्चन के आपको टिक लगाने हैं, चाहे CTET का एग्जाम हो चाहे रीट का एग्जाम हो, ठीक है। तो इसमें कोई भी आपका क्वेश्चन छोड़ना नहीं चाहिए। नेगेटिव मार्किंग अभी तक जो एग्जाम हुए हैं उनमें तो थी नहीं, यदि आने वाले समय में होती है तो आपको जो क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन पेपर है वो दिया होता है, उस पर लिखा होगा कि नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर है या थ्री बाई फोर है, जो भी हो। लेकिन अब तक जो एग्ज़ाम हुए हैं ना उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं हुई है। तो मेरी जो सलाह है ये वही है कि जो क्वेश्चंस हैं आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, ओ एम आर शीट में भर के आओ सारे के सारे, ठीक है। आगे है सबसे लास्ट कि जो सफलता है ना उसके लिए कोई शॉर्टकट नहीं है, मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे टाइम कुछ भी हो, पढ़िए। ऐसे ऐसे लोग भी मिलेंगे कि आपको क्या बताऊँ, लास्ट जब आपको दस दिन मिलेंगे ना तो ऐसे ऐसे इंस्टीट्यूट कोचिंग वाले मिल जाएंगे कि हमारा जो है ना एक कोर्स लीजिए आप टेन डेज़ में और हम ऐसा सिलेबस कवर करवाएंगे आपका टेन डेज़ में सिलेक्शन हो जाएगा। अरे भाई, जो लोग दो दो साल से एक एक साल से पढ़ रहे हैं उनको आप दस दिन के बराबर कर देंगे, मतलब पॉसिबल नहीं है उनको भी, मतलब पॉसिबल बनाने की चीज़ करेंगे, मतलब बेच दो कोर्स है, बेच दो बेच दो इसको। तो मैं आपको बता दूं सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है। और कुछ जो लक की भी बातें होती हैं, सभी के अपना अपना जो लॉजिक है वो होता है, ठीक है। तो मेहनत करिए, कोई शॉर्टकट वगैरह नहीं है इस चीज़ का। अब सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो रिट की जो है ना वो कट ऑफ वगैरह क्या हो सकती है, ठीक है, एस्टिमेट कट ऑफ वगैरह क्या हो सकती है, ठीक है। तो मेरे अनुसार जो है ना साठ परसेंट तो कंपलसरी है, ये मेरे अनुसार नहीं, मतलब जो नोटिस दिया हुआ है ना उसके अनुसार है, इतने मार्क्स तो आपके आने चाहिए। हंड्रेड का सॉरी वन फिफ्टी नंबर का होता है ना आपका, वन फिफ्टी का सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो जब आपको करोगे तो मतलब नाइनटीन नंबर, नाइन्टी नंबर तो आपके होने ही चाहिए, ठीक है, इतने तो आपके कंपलसरी हैं। नब्बे नंबर आप लाते हो तो आप लिस्ट में आपका नाम आ सकता है, ठीक है। CTET तो आपका क्लियर हो जाएगा, यदि आपके नब्बे नंबर आ गए तो आपका जो CTET है ना वो तो क्लियर हो जाता है जनरल कैटेगरी से, ठीक है। लेकिन जो रिट है ना उसमें मेरिट लिस्ट बनती है, आपको पता होगा। तो जो लास्ट ईयर्स कट ऑफ थी उस हिसाब से मैं बताऊँ ना, इस बार जो है पेपर वगैरह कैसा क्या आएगा उसको नहीं पता, लेकिन जो कट ऑफ है ना जनरल की 130 प्लस जाने की संभावना है। हालांकि पेपर आएगा उसके बाद हम एनालिसिस करेंगे, लेकिन कुछ लोग पूछ रहे थे तो मैंने सोचा इसका भी जवाब दे दूं। लेकिन ये सब संभावित है, एस्टिमेट कट ऑफ है, कोई फाइनल कट ऑफ नहीं है। जैसे पेपर होगा फिर कट ऑफ आएगी उसके बाद पता, पता चलेगा। और जो ओबीसी की है इतने 120 जो मतलब ये कह सकते हैं हमारा जो टारगेट है ना इतना कम से कम होना चाहिए। और जो अदर्स हैं उनका 110 प्लस नंबर। मैं तो आपको यही कहूँगा कि आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम मार्क्स लाने चाहिए, जितने ज़्यादा नंबर आप ला सकते हो उतने नंबर लाने की कोशिश कीजिए, अच्छा रहेगा आपके साथ।
पोस्टिंग वगैरह लेने में आसानी होगी। आप, आपके पास जो भी आपके घर के पास जो स्कूल्स वगैरह हैं उनमें आपको पोस्टिंग मिल जाएगी। तो ये जो नंबर्स हैं एस्टिमेट नंबर हैं, इनको फाइनल नंबर ना समझना, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने की कोशिश करना ताकि पोस्टिंग वगैरह जो सिलेक्शंस हैं वो आसानी से हो जाए, ठीक है। अब है कुछ टॉपिक्स, इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, ठीक है। क्या टॉपिक हैं, यूट्यूब पर चलते हैं, बहुत अच्छे अच्छे ज्ञान बांटने वाले लोग, ठीक है। जब पचास दिन बचेंगे तो बताएंगे लास्ट जो पचास दिन हैं उनमें आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए, स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। चालीस दिन बचेंगे फिर उनकी एक वीडियो आएगी, तीस दिन बचेंगे जब भी आएंगे, दस दिन बचेगा जब भी आएगी, पाँच दिन बचेगा ना जब भी आएगी, ठीक है। देखिए मैं ये नहीं मानता कि वो लोग गलत बोल रहे हैं या सही बोल रहे हैं, सबका जो अपना अपना अलग अलग अपना एक्सपीरियंस होता है। लेकिन मेरे अनुसार यदि आप अपना प्लान खुद बनाते हैं, आपकी जो स्ट्रेटेजी है तैयारी की वो खुद बनाते हैं, तो आपको अच्छा बेनिफिट मिलता है। क्योंकि जो सभी का जो एनवायरनमेंट है, सभी की जो सिचुएशंस हैं वो सभी की अलग अलग होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि सामना जो सामने जो बंदा है वो पचास दिन का प्लान बता रहा है, दस दिन का बता, बता, बता रहा है, तो आपके साथ भी वो सिचुएशन जो टाइम वगैरह बताया कैसे क्या पढ़ा वो आपके लिए पॉसिबल हो या नया ना हो। तो काफ़ी लोग आपको भ्रमित भी करेंगे, ऐसे लोगों को आप अपना टाइम देखकर टाइम वेस्ट करेंगे, तो ऐसे लोगों से बचिए आप। और यदि आपको लगता है हाँ हमें अच्छा मिलता है, हम देखते हैं तो हमें अच्छा महसूस होता है, तो ऐसे लोगों को आप ज़रूर फॉलो करें, ठीक है। आगे है एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड को लेकर। एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गया, तैयारी वगैरह ठीक ठाक नहीं हो पा रही, ठीक है, कुछ टाइम होता है, थोड़ा थोड़ी घबराहट वगैरह, थोड़ा प्रेशर आना, तनाव वगैरह थोड़ा हो जाता है सीरियस स्टूडेंटों के साथ ऐसा। लेकिन आप इसको चिंता ना करें, इस पर भी आपको पहले भी बताया है टेलीग्राम पर मैसेज करके कि आप इसको पॉजिटिवली सोचें कि ये भगवान ने आपको एक संदेश दिया है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हुआ है, आपका जो सिलेबस है कहीं छूट गया है, या फिर आपको रिवीजन करने की तैयारी के लिए पर्याप्त समय नहीं मिल पाया, तो आपको एक बार फिर पुनः रिवीजन करना चाहिए। एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड को लेकर आपको तनाव नहीं लेना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव रूप से सोचिए।
ठीक है, इस पर भी आपको खूब वीडियोस मिल जाएंगे। अभी अभी REET 2021 की डेट रिलीज़ हुई, देखिए क्या कहा शिक्षा मंत्री जी ने, इस प्रकार की बातें वगैरह हैं यूट्यूब पर होती रहती हैं। ठीक है, जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा ना एग्ज़ाम को लेकर वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, चाहे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो या फिर अदर सोर्स के जो ऑफिशियल साइट है उससे, तो आपको किसी भी प्रकार से भ्रमित नहीं होना है। ठीक है, और यदि अभी तक आपने FUTURE FIRST CLASSES को यूट्यूब और टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर लें, जहां पर आपको सभी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट और स्टडी मटेरियल मिलते रहते हैं। और दोस्तों के साथ जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए इसको। Thank you. और एग्ज़ाम के लिए आपको ऑल द बेस्ट, कभी भी आपका एग्ज़ाम हो उसके लिए आपको ढेरों सारों शुभकामनाएं, आपका सिलेक्शन हो ऐसी हमारी दुआएं हैं। ठीक है, और तो कुछ बाकी नहीं रहा, बस बाकी है thank you, like share subscribe. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।